हेलो एवरीवन, आज हम बना रहे हैं mixed dal. मैंने लिया है चने चने की दाल, मूंग दाल, तुअर दाल, उड़द दाल। मेरे पास चने की दो तरह की दाल हैं, हरे वाली और पीले वाली। और मैंने सभी को अच्छी तरह से धो लिया है और उसके बाद मैं इसे कुकर में डाल रही हूँ। इसमें बॉईल होने के लिए मैं डालूँगी इसमें नमक, हल्दी और तेज़ पत्ते के साथ मैं इसे बॉईल होने के लिए चढ़ा दूँगी। इसे कम से कम चार से पाँच सीटी आने तक आप इसे पकने दें। देखिए, मैंने बॉईल होने के लिए डाल दिया। मेरे कुकर पे ना जाए क्योंकि मेरा कुकर मेरे हस्बैंड के कॉलेज के टाइम का है, इसलिए बहुत गंदा है। मेरा दाल तब तक बॉईल हो चुका है। अब हम करेंगे तड़के की तैयारी। मैंने सबसे पहले पैन चढ़ा लिया है। पैन नहीं, ये कढ़ाई ही है। इसमें मैं डाल रही हूँ सरसों का तेल मैंने डाला है उसमें जीरा और सूखी लाल मिर्च है और मैं डाली लहसुन, मिर्च और प्याज उसके बाद। और फिर हमें प्याज को थोड़ा गोल्डन ब्राउन कलर करना है, तब तक इसे फ्राई करना है। मेरा प्याज देखिए दो से तीन मिनट में गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाएगा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी टमाटर। ये देखिए मैंने ऐड कर दिया। टमाटर डालने के साथ ही मैं इसमें अपने सारे मसाले डाल दूँगी, जैसे कि ज़रा थोड़ा सा नमक डालूँगी ताकि टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो। मैंने दाल में भी थोड़ा कम ही नमक डाला था। और अब मैं इसमें डालूँगी ज़रा सा हल्दी पाउडर। ये देखिए मेरे सारे मसाले एक ही जगह पे हैं <laughs> और मैं डाल रही हूँ। अब उसमें सबसे पहले मैं डाल हाँ मैं डाल ही रही हूँ नमक। मैंने नमक मैंने नमक डाला। मैं थोड़ा जल्दी बोल रही हूँ, प्रोसेस थोड़ा स्लो हो रहा है। अब मैं डालूँगी इसमें हल्दी पाउडर, फिर मैं डालने वाली हूँ धनिया पाउडर, उसके बाद लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। मैंने इसमें ये सारे मसाले डाले हैं और सभी मसालों को देने के बाद मैं इसे अच्छी तरह से चला करके कुछ देर कवर करके रख दूँगी ताकि मसाले थोड़े से पक जाएं और हमारा टमाटर भी थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। कुछ देर चार पाँच, तीन से चार मिनट के बाद तो अब बस ये देखिए ढक देने के बाद सभी सॉफ्ट हो जाते हैं। तीन चार मिनट भी मैं ज़्यादा बोल रही हूँ, एक्चुअली एक से दो मिनट के बाद ये ऐसा हो जाता है। ये देखिए ये हो गया है ऐसा। और अब मैं इसमें डालने वाली हूँ अपनी बॉईल की हुई दाल जो कि रखी हुई है बगल में मेरे, और मैं इसे डाल रही हूँ। ये थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है, कोई नहीं, पर इसमें मैं थोड़ा पानी डाल के थोड़ा सा पतला करूँगी। ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया है।
दाल डालने के बाद इसे अच्छी तरह से चलाते हैं ताकि ये सारे मसाले दाल में भी अपना फ्लेवर ला दें। और ये हो गई हमारी दाल तैयार। इसे थोड़ा सा बॉईल होने के लिए एक एक मिनट के लिए छोड़ सकते हैं इसे बॉईल होने के लिए। और फिर हम लगाएँगे इसमें फाइनल तड़का। वो है घी का तड़का। वो देखिए, कुछ देर बाद मैं लगाने वाली हूँ। ये मेरी दाल हो चुकी है, मैं इसे निकाल रही हूँ अब। मेरी फाइनल दाल का लुक अभी देखना बचा हुआ है। ये रही मेरी फाइनल तड़के की तैयारी। मैं डालूँगी मेरा घर का बना हुआ घी, जो कि मैंने खुद बनाया है। क्योंकि बिना घी के दाल हजम नहीं होती, सही जो बात है। दाल का प्रोटीन शरीर को एब्जॉर्ब हो, उसके लिए उसके साथ घी खाना बहुत ज़रूरी है। मैं डालने वाली हूँ इसमें थोड़े से अदरक के टुकड़े और ज़रा सा हींग और ये मेरा तड़का तैयार है। और हाँ मैं एक चीज़ बोलना भूल रही थी, इसमें मैं डालने वाली हूँ ज़रा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, उससे दाल का कलर अच्छा आता है। ये देखिए, मैंने मेरा तड़का डाल दिया। है ना tasty? आप भी बनाइए और खाइए और प्लीज़ लाइक।